Hello, welcome back to my channel Brown Mom's Cooking. आज की हमारी रेसिपी है Parwal ki sabji. बिल्कुल ही बेसिक मसालों से बनाएंगे, बिना प्याज बिना लहसुन के एकदम टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होगी। नए तरीके से बनाएंगे, लेकिन यह इतनी टेस्टी सब्जी होगी कि आप इस सब्जी को बार-बार बनाना पसंद करोगे। अगर आपने मेरी आलू और Parwal ki sabji की रेसिपी नहीं देखी तो आप उसे भी देखकर अपने घर में आलू और Parwal ki sabji बनाकर एंजॉय कर सकते हो। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही रेसिपी मैं हमेशा ही अपलोड करती हूँ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिए हैं परवल। इन्हें मैंने दो पानी से अच्छे से धो लिया है और थोड़ा सा सुखा कर इसे तैयार कर लिया है। हमारे परवल को किस तरीके से काटना है आपको मैं वीडियो में आपको वो भी दिखा रही हूँ। टॉप और एंड का पार्ट आपने हटा देना है और इस तरीके से राउंड राउंड पीसेस में काट कर तैयार कर लेने हैं। प्लीज़ आप वीडियो शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपको आसानी हो जाएगी कि किस तरीके से आपको सब्जी को काट कर तैयार करना है। और इसी तरीके से मैं सारी हमारी परवल को काट कर तैयार कर लूँगी। आज हम हमारी सब्जी को बनाएंगे सरसों के तेल में। उसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है, गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है और इसमें दो बड़े चम्मच मैंने तेल ऐड कर दिए हैं। सरसों के तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम हमारी कटी हुई परवल को। आज हम सब्जी बना रहे हैं बिना प्याज, बिना लहसुन, बिना अदरक, बिना टमाटर के, तो और हमें कुछ भी नहीं चाहिए। परवल हमने ऐड कर दिए हैं, इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना है और कंटिन्यूसली इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। सब्जी हमारी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच नमक और फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। सब्जी हमारी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। इसे कवर कर देना है और पाँच मिनट के लिए पका लेना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम हमारी सब्जी को चेक कर लेते हैं और हमारी सब्जी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आज की हमारी सब्जी बिल्कुल सूखी है, तो गैस का फ्लेम आपने ध्यान रखना है, लो टू मीडियम ही रखना है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे हमारे मसाले। आधा स्पून हमने ऐड कर दी है हल्दी, आधा स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, इसी के साथ ही आधा स्पून मैं ऐड कर दूंगी कोरिएंडर पाउडर और उसी के साथ ही ऐड कर देना है हमें लाल मिर्च आधा चम्मच और नमक इसमें हमने पहले ही ऐड कर दिया था।
और इसे और चटपटा बनाने के लिए मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा आमचूर पाउडर। इससे हमारी सब्ज़ी चटपटी टेस्टी बनकर तैयार होगी, तो इसे ज़रूर ऐड कीजिएगा। अब हमारी सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स कर लेना है हमारे मसालों के साथ। हमारे मसाले अच्छे से कोट होने चाहिए हमारी सब्ज़ी को। एक दो मिनट में ही हमारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। गैस का फ्लेम आपने लो टू मीडियम ही रखना है और इसे कवर कर देंगे और फिर से इसे हमारे मसालों के साथ पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। पाँच मिनट में ही हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। पाँच मिनट के बाद हम हमारी सब्ज़ी को चेक कर रहे हैं।
अगर आपको फ्राई की हुई मिर्च अच्छी लगती है तो इस तरीके से इसी में ही मैं ऐड कर दूंगी हमारी चार स्पाइसी हरी मिर्च को और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देना है हमारी सब्ज़ी के साथ। अगर आपको हरी मिर्च फ्राई की हुई अच्छी लगती है तो इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आपकी हरी मिर्च मसालों के साथ अच्छे से फ्राई हो जाएगी और बहुत ही टेस्टी लगती है। अब इसमें मैंने ऐड कर दिया है एक चम्मच गरम मसाला होममेड। मसाले को भी अच्छे से मिक्स कर देना है ताकि हमारी सब्ज़ी और भी टेस्टी बनकर तैयार हो। सब्ज़ी हमारी बन चुकी है। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है और हमारी सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स कर देना है, कवर कर देना है और पाँच मिनट के बाद इसे सर्व करेंगे हमारी गर्मा गर्म सब्ज़ी को।
हमारी Parwal ki sabji बनकर तैयार हो चुकी है। इसे सर्व कर रहे हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मसालेदार सब्ज़ी बनी हुई है। आप इस सब्ज़ी को रोटी के साथ, पराठे के साथ एंजॉय कर सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगती है, बिल्कुल सिंपल मसालों से बनकर तैयार होती है और एकदम स्पाइसी चटपटी सब्ज़ी बनती है। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा और अपने घर में इस तरीके की सब्ज़ी को बनाकर एंजॉय कीजिएगा। यह सब्ज़ी बिना प्याज बिना लहसुन के बनी हुई है, लेकिन जो प्याज और लहसुन खाते हैं वो भी इस सब्ज़ी को ट्राई कीजिए, उनको भी यह सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो प्लीज़ ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको आलू और Parwal ki sabji की वीडियो चाहिए उसे भी मैंने अपलोड किया है, प्लीज़ आप उसे भी देखकर आलू और Parwal ki sabji अपने घर में इजी तरीके से बनाकर एंजॉय कर सकते हो। Please like, share, comment and subscribe to my channel for more videos. Thank you.